हलो दोस्तों स्वागते आपका फूलों की घाटी यहां पर आने के लिए आपको बस का सहारा लेना होगा उसके बाद आप साइकल से के थू भी यहां अंदर विजिट कर सकते हो या फिर हम लोगों ने पैदली अंदर विजिट किया तो आएए चलिए वहां का यहां का नजारा देखते हैं कितना ब्यूटिफुल लगता है यहां अगर आप इस्टैच्य ओफ लिव यूडिटी आ रहे हैं तो उसके साथ ही यह सामने के एरिया में 250 एकर जमीन में यह बनाया हुआ है वैले और फ्लावर जिसको भारत वन कहके भी पुकारा जाता है इसकी विशेश्टा है कि इसमें 300 से ज्यादा किस्प के फ्लावर प्लांट्स है और लाखों की तादात में हैं प्लांट्स हैं बच्चों के एंटर्टेंट्मेंट के लिए वी काफी कुछ है यहां आरे बच्चों ने भी यहां खूब इंजॉय किया और सारे भारतीय परिवेश का भारतीय जलवायू का आनन्द उठाया तो आप यहां से सामने स्टेच्व यूनिटी भी क्लियर दिखाई देता है और मौसम इतना सोहाना है बरसात का मौसम हो रहा है तो यह सबी कुछ बहुत सुन्दर दिखाई दे रहा है तो मेरे साथ आप भी एंजॉय कीजिए यहां का गार्डन का यहां पर आपको बटरफ्लाइ गार्डन फ्लावर्स तो है ही उसके साथ गार्डन ग्लो है जिसका देखने का मज़ा रात में आता है तो अगर आप पूरा प्लान कर रहे हैं यहां गूमने का तो इवनिग टाइम में आई है जिससे कि आपको रात में यहां लेजर शो भी आप पी स्टैटू अफ यूनिटी का इवनिंग का शो में आपको पूरा दिखाऊंगी यह वाटफ्लाई गार्डन है जहां बटफ्लाई के बार में पूरा प्रॉपर इंफॉर्मेशन है बच्चों के लिए अच्छा इंफॉर्मेशन गें दिया हुआ है और यहां एक व्यूपॉइंट फी है उसके अलावा आ आपका सेल्फी जोन भी इधर बनाया हुआ है यह आप बटफ्लाई का पूरा लाइफ साइकल देखेगा बच्चों के लिए अच्छी जान करिये है अभी हम निकल रहे हैं सेल्फी पॉइंट्स पे सेल्फी पॉइंट्स बनाए हुए है दो यहां बच्चे लोग अपना से लाइफ सामने नर्मदा नदी का नजारा ले सकते हो बच्चों के साथ यहां की पॉइंट्स बनाया हुआ है तो यहां को बताया मैंने के बच्चों के अट्रेक्शन के लिए काफी चीजें हैं लाखो पेड हैं यहां की बड़ी फ्लॉवर की कनेक्तिविटी बहुत तो आपको क्या करना हो है कि एवल आप जो यूनिटी के लिए जो आप टिकेट प्राइज लेंगे उजो 150 रुपीज है उसमें ही आपका ये वैली है फ्लावर एंड गार्डन ग्लो आता है तो एक ही टिकेट में आपको तीनों जगह के लिए आराम से नजोई कर सकते हैं यहा और टाइमिंग यहां का 9 a.m. to 5.30 p.m. और जो कि मंडे को क्लोज रहता है मैंटेनिंस वर्क के लिए तो अगर आप कभी प्लान बना रहा है तो आपके माइन में जरूर होना चाहिए कि आप मंडे को नहीं आने वाले और 5.30 के बाद यहां का जो इवनिंग शो है इसमें अर्टिफिचियल इनको ग्लो किया जाता है फ्लावर्स को और जो शो के रोप में आपको दिखाया जाएगा तो अभी आप देखिए और इंजोई कीजिए कितना ब्यूटिफुर लगता है 25 लाख LED लाइट को लगा के फ्लावर्स अर्टिफिचियल फ्लावर्स बन पिन्क स्कूटर का साहरा लेना अउता होगा जो कि मोदी जी की एक अलग परियोजना है जहां यहां के आदिवासी महिलाओं को लड़कियों को रोजगार देने के लिए इन्होंने बहुत अच्छा कदम उठाया है तो अभी इसके बारे में हम डेटेल में और भी बाते करेंगे मैं किसी और वीडियो में बताऊंगे आपको अभी हम जाने वाले सरदार सरोवाट है तो यह भी यहां की नैचरल ब्यूटी है गाय माता हमारी बच्चों को काफी दिनावाद यह नैचरल एहसास मिलाया तो बच्चों इसको जीने की कोशिश कर रहे हैं और यह पहुंच गए हम व्यूपाइंट पे जहां थोड़ा सा पैदल डिस्टेंस है दस पानुरा इसके गेट्स क्लोज कर रहे हैं तो पानी का बहाब यह व्यूपाइंट को ही एक कवर एरिया दिया हुआ है यहां भी आप खड़े होके सदार सरोवर डैम का पूरा नजारा ले सकते हूं और अब हम बस जाने वाले हमारी यत्रह यह समाप्त हो गई हम पापस लोट रहे है अद्बुत नजारा लगा आप भी जरूर आई इदर गूमने इसके बाद मैं जंगल सफारी भी हम लोग जाएंगे तो उसका भी वीडियो में आपको डालने वाली हूं तो मेरी सरदार सरोवर डैम और फूलों की घाटे की यत्रह समाप्त होती है मेरे और नए वीडियो का इनत्यार कीजिए फैंट बाए